नमस्कार स्वागत आपका निव्स वोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारूल त्यागे और आप देखने हैं मार्ग हास बुलिटन अभी-अभी खबरों का रुख कर लेते हैं उत्रप्रदेश के 32 जिलो में अवैद धर्मांतरन का जाल फैला हुआ है यूपी की एंटी टेरिरिस्ट स्क्वेर टीम पूरे धर्मांतरन रैकेट की पोल खोलने में जटी हुई है एटियस धर्मांतरन रैकेट की परताल कर रही है लेकिन टीम में अफसरों की कमी देखने को मिल रही है बड़े सर पर पहले अवेद धर्मानतरन के जाल की जाँच परताल के लिए कम से कम सौ से ज्यादा पुलिस कर्मियों की जरूरत है लेकिन 32 जिलो में जांच के लिए विशेश टीमों का गठ्षन किया गया है जिनका मकसद अवैद धर्मांतरन केस की परते खुलना है बता दें धर्मांतरन केस में गिरफतार तीन अन्य आरोपियों से भी पुलिस रिमान के दौरान पूश्टाश शुरू कर रही है वहीं एमदवाद से गिरफतार कर लाए गए सलाहुदीन को शुक्रवा को कोट की नयायक अभी रक्षा में लेकर जेल भेज दिया गया है यूपी एटियस आरोपि को कस्टिडी रिमान में लेने के बाद पूश्टाश करेगी लखनो कोट से पांच दिनों की कस्टिडी रिमान मन्जूर होने के बाद एटियस ने शुक्रवा को इर्फान शेक राहुल भोला और अब्दुल मन्ना उफ मन्नु यादब को जिला ज खुलती जा रही है और लगातार एटियस की टीम सक्रिय होती नजर आ रही है कई लोगों को एटियस की टीम ने गिरफतार कर लिया है लेकिन टीम में सदस्यों की कमी महसूस की जा रही है कम से कम जाच के लिए टीम में सौ से ज्यादा सदस्य होने चाहिए और कई विशेश इस टीमों का गठन बीसी लिए कर दिया गया है हाले में केंद सकार ने नए सहकारिता मंत्राले का गठन किया गया है जिससे नकेवल सहकारिता अंदोलन के सफल खोने की आशक की जा रही है बलकि सहकार से सम्रिद्धी की परिकल्पना के साकार खोने की उम्मीद भी है करोड़ है जैसे डेल लाग प्रात्मिक दुख्द सहकारी समीतियां कारिवरत हैं जो ग्रामेर इलाकों में कार्य करती हैं और तीसी वो जो उद्योगों में कारेरज श्रम्रिकों और करमचारियों की वित्याज जरूरते पूरी करने का प्रयास करती हैं। देश में करीब एक लाक महिला सहकारी साख समीतियां भी हैं। ऐसे में मचली पालन को पढ़ावा देने के उदेश से मचली सहकारी साख समीतियां हैं। तो बुनकर सहकारी साख समीतियां भी हैं और काउंट हाउसिंग सहकारी समीतियां भी मौझूद हैं। बिहार में बार के स्थिती भयावे बनी हुई है और इसी बीच समस्तिपुर शहर से एक जराने वाली तस्वीर सामने आई हैं। दरसल समस्तिपुर शहर के बीच से गुजरने वाली बुरी गंड़क नदी खत्रे के निशान से काफी उपर भे रही हैं। और हालात ऐसे हो गए हैं कि शहर के दो हिस्सों को जोड़ने के लिए बनाया गया एक पुराना लोहे का पुल अब बुरी गंड़क नदी के बढ़ते जोलिस्तर की वज़ा से खत्रे में आ गया है। दरसल समस्य पुर्ष शहर के दो हिस्सों को जोड़ने वाला ये पुराना लोहे का पुल तक्रीबन सतर साल पुराना है जानकारी के मताविक इस लोहे का पुल का निर्माण उनिस सुक्यावन में किया गया था मगर आज इस पुल की हालत बेहत जजज़र हो गई है ये लोहे का पुल पूरी तरीके से जंग खा चुका है और कई जगाहों से तूट भी चुका है बूरी गंड़क नदी पर बने इस लोहे के पुल को लेकर जो सबसे ज्यादा खत्रे की बात है वो ये है कि प्रसाशन के द तस्वीरे आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं समय गंड़क नदी का जलसब बढ़ने से बिहार में बाट जैसे खालात बनते हुए नज़र आ रहे हैं लेकिन वहां बता दे लोहे का पुल पूरी तरह से जजजर हो गया है लेकिन उसके बावजूद भी कोई भी उसमें काम नहीं किया जा रहा है हाला कि तस्वीरे में आप देख सकते हैं किस तरह से लोगों के खरों में गाउं में पानी भरता हुआ नज़र आ रहा है राजिस्तान के स्वास्व मंतरी डॉक्टर रगुश रर्मा ने कहा है कि हम दो हमारे दो का एक कानून बदल कर हम दो हमारा एक करना चाहिए भारत सरकार अगर ऐसा कानून बनाती है तो राजिस्तान सरकार भी उसका साथ देगी सचाई तो ये है कि आज से 29 साल पहले राजिस्तान में जनसंख्या नियंतरन के लिए उत्रप्रदेश जैसे कानून बने थे लेकिन जनसंख्या का विस्पोर्ट जारी है राजिस्तान में प्रजिंदर उत्रप्रदेश से भी ज्यादा है बता दें, राजिस्तान में 200 विधायकों में से 77 के 3 से लेकर 9 बच्चे हैं पिछले साल, पिछले साथ दशकों में राजिस्तान की अबादी 426 परसंट बड़ी है साल 1947 में राजिस्तान की अबादी 10 करोड से बढ़का 8 करोड हो गई थी राजिसान देश के उन राज्यों में है जहां आबादी नियंतरण के लिए सबसे पहले कठोर कानून बनने शुरूख हुए थे 1992 में पहली बार राजिसान के मुखे मंतरी रहे स्वरगया भैरो सिंग शेकवत शेकावत ने पंचायत और नगपालिका कानून में बदलाव करते हुए जन प्रतिनीधी चुने जाने के लिए दो बच्चे अनिवारे कर दिये थे तो बता दें लगातार यूपी सरकार की जन संख्या कानून नीती लाने के बाद से ही तमाम राज्यों में इसको लेकर चर्चा जोर पकरती जा रही है हाला कि सियासी ववाल विस पर मचा हुआ है बिहार के बाद अब राजिस्तान में भी जनसंक्या नियंतन कानून को लागू करने की बात सामने आ रही है पाकिस्तान अपनी खरकतों से बास नहीं आ रहा है और लगातार जंबू और एलोसी पर घुसपैट की कोशिशों में लगा हुआ है दरसल भारती सेना भी पाकिस्तान की नापाक साजिशों से परिचित है जिससे निपत्ते के लिए सीवा पर आधुने खत्यारों के साथ जवानों को तैनात करतिया गया है बता दें कि पाकिस्तान एलोसी पर लगातार घुटपैट की कोशिश करवा रहा है ताकि आतंकियों को जंबू कश्मीर में फेज कर यहां के अमन और चैन में खलल डाली जा सके भारती सेना पाकिस्तान की इस नापाक साजिश से परिचित तो है जिसके बाद भारती सेना ने एलोसी पर अपनी गश्त भी बढ़ा दी है जम्मू में एलोसी से सटे इलाकों में भारती सेना के जवानों को सिग्स और जैसी आधुनिक असॉल्ट राइफल भी दे दी गई है सीमा पतेनात इन जमानों को कुछ आधुनिक उपकर्णों से लेस किया गया है जिन में HD और नाइट विजिन वाले कैमरा भी शामिल हैं दरसल पाकिस्तान जहां एक तरफ इसी साल परवरी महीने में सीमा परज़ारी ग्युद विराम ग्योशनाओं के शब्दों का सम्मान करने की बात कह रहा था लेकिन पाकिस्तान ग्युद विराम की शर्टों का सम्मान करने के नाम पर सीमा पन्नकाता घुस्पैट करवा रहा है यूपी जोड़ो अभ्यान को गती देने के लिए बुद्वार कौाम आदमी पार्टी के सांसर संजर सिंग और रिया जुले के दोरे पर गए बाचीत में उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने कोरोना की नाम पर करोणों का घुचाला किया है पंचाय चुनाव में गुंडगर्दी का लोकतंत्र की मर्यादा को तार-तार कर दिया गया है शहर के एक होटल में सांसर संजिर सिंग ने कहा कि उत्रप्रदेश में वेंटिलेचर, वाइपर, मॉनिटर की खरीद में करोणों को खुटाला हुआ है लकनों के हज़र्द गंश्थाने में प्रदेश तरकार के मंतरी चुरेश खना, प्रमुक सचिव, आलोक कुमार और कई मेजिकल कॉलेज के संचालकों के खिलाब अपयार दर्ज कनारने के लिए तेहरी भी दी गई है केजिवार मॉडल को लेकर यूपी में सदस्य अभ्यान शुरू किया गया है और हर विधानसवाज श्वेतर में 25,000 सदस्य अभ बनाए गए हैं बता दें, 2020 में प्रदेश में बदलाव देखने कों भी मिलेगा तो लगाता, 2022 के चुनाव को लेकर तैयारिया जोरो शोरो पर हैं और ऐसे में आम आदमी पार्टी के सांसर संजे सिंग और यह दोरे पर पहुंचे जहाँ उन्होंने बीजेपी सरकार पर जम कर हमला बोला तो बता देंगे, अगले साल होने वाले यूपी में विधान सबाश चुनाव को लेकर सभी पार्टियां सक्रिय होती नज़द आ रही हैं सभी पार्टियां अभी से पुर्जोर कोशिश कर रही हैं ऐसे में आम आदमी पार्टि के सांसद संजे सिंग और एया पहुंचे और जहां उन्होंने बीजेपी सरकार पर कई आरोब भी लगाए और साती सात उन्होंने कहा कि वेंटिलेटर और कोरोना के मामले में कई काफी ज्यादा धुका धड़ी की गई है फर्जी वारा किया गया है और ऐसे में कई मामले सामने आए हैं और एपायार भी दर्ज होनी चाहिए इसके साती सात उन्होंने कहा कि चुनाव में गुंडगर्दी कर लोकतंत्र की मर्यादों को तारतार कर दिया गया था शहर के एक पूटल में सांसर संजे सिंग का कहना है कि उत्तर प्रदेश में वेंटिलेटर वाइपर मॉनिटर की खरीद में करूरों का खुटाला हुआ है बता दे दोहजा बाइस के चुनाव को लेकर सभी पार्टियां लगातार सक्प्रियन नज़रा रही हैं और ऐसे में आम आद्मी पार्टि के सांसर संजे सिंग और अया जुले के दोरे पर आये और बाचीत में उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार दे कोरूना के नाम पर करूरों का खुटाला किया है पंचाय चुनाव में गुंडागर्दी पर लोकतंत्र की मर्यादा को तारतार कर दिया गया है शेहर के एक होटल में सांसर संजे सिंग ने कहा कि उत्तर प्रदेश में वेंटिलेटर वाइपर मॉनिटर की खरीद में करूरों का खुटाला हुआ है इतना ही नहीं लखनों के हज़त गंज थाने में भी प्रदेश सरकार के मंतुरी सुरेश खनाव प्रमुक सच्रेव आलोक कुमार और कई मेजिकल कॉलिज के संचालकों के खिलाफ अफ़याद दर्श कुराने के लिए भी तहरीर दी गई है वहीं केज़िवार मॉडल को लेकर यूपी में सदस्य अभ्यान शुरू किया गया है और हर विधानसवाश शेतर में 25,000 सदस्य अभ बनाए जाने है बता दें 2022 में प्रदेश में बदलाफ देखने को मिलेगा आम आदमी पार्टी लगतार इस बात का दावा कर रही है तो बता दें लगतार दोहज़ाश बाइस में यूपी में होने वाले विधानसवाश चुनाव को लेकर तैयारियत जोरो शोरो पर हैं और इस बार आम आदमी पार्टी भी चुनावी मैदान में यूपी में उतरने वाली है पंजाब यूपी गोवा तमाम राज्यों में आम आदमी पार्टी अपने आपको सक्रिय करेगी और चुनावी मैदान में उतरेगी हाला के उतरा खंड में भी आम आदमी पार्टी चुनावी मैदान में इस बार नज़र आएगी और ऐसे में आम आदमी पार्टी के तमाम नेता तमाम सांसर यूपी के अलग-अलग जिलों का लगातार दोरा कर रहे हैं इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी के सांसर संजे सिंग भी पहुँचे थे और या जहां उन्होंने बीजेपी साकार पर जम करने शाना सादा और बीजेपी साकार पर कोरोना के समय में घोटाले करने का आरोप भी लगाया और बता दे हर विधानसमों श्वेतर में जवाब 25,000 सदस्य बनाए जाने हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से और साल 2022 में प्रदेश में आम आदमी पार्टी जवार यिदनारा दे रही है कि प्रदेश में यूपी में बदलाफ देखने के लिए 2022 में मिलेगा उत्रप्रदेश एटियस द्वारा 12 जुलाई को अलकाइदा के सदस्य होने क्या रूप में गिरफतार दो मुस्लिम यूवकों को जमीयत उल्मा एहिंद के ने कानूनी सहायता देने का फैसला किया है इस संबन में गिरफतार यूवकों के परिवार वालों ने जमीयत उल्मा एहिंद से कानूनी सहायता मांगी है इस वेशे में जमियत कानूनी इमदाद कमेटी के अध्यक्ष गुलजार आजमी ने कहा कि आरोपियों के परिवार वालों की और से कानूनी सहायता का अनुरोध प्राप्त होने और अध्यक्ष जमियत उल्मा एंहिंद मौलाना सायद अर्शद मदनी क्या देश पर आरोपियों को कानूनी सहायता दी जाएगी और आरोपियों के बचाव में एड्वुकेट फुरकान खान को ने किया गया है उन्हें निर्देश दिया गया है कि वो अदालत से मुकदमे से संबंदे दस्तवेश को निका रहे हैं जिसमें रिमान रिपोर्ट, एफवायार की प्रती और अन्य चीज़े शामिल होंगी उन्होंने कहा कि वर्तमान में आरोपी पुलिस की हिरासत में है और मुकदमे की अगले सुनवाई पर आरोपियों के बचाव में एड्वुकेट पुरकान अदालत में उपस्तित रहेंगे गुलजार आजमी ने कहा कि लखनों में प्रसिद और वरिष्ट अद्वुकेट मोहमद शोहेप ने भी जमियत उल्मा से आरोपियों का मुकदमा लड़ने का अनुरूद किया है जनसंख्या नियंतरन के मुद्दे कोले का देश भर में बवाल मचा हुआ है बिहार में भी इसको लेकर जबर्दस संगामा हो रहा है पतादे बिहार में बीचिपी विदायक संजीर चौरसिया ने सीम नितिश कुमार को ही खेड लिया वहीं कॉंग्रेस का कहना है कि एनजीय में नितिश के मौजल का विरोध हो रहा है कॉंग्रेस ने ये भी कहा कि जिस तरह एनजीय में गतिरोध सामने आ रहा है उससे लग रहा है कि ये सरकार शायद ही पांस साल का कारेकार पूरा कर सके दरसल पटना के दीगा से विधायक संजीव चौरसिया ने कहा कि जिस तरह से यूपी सरकार ने जुन संख्या नियंतरन के लिए कानून बनाने की पहल की है वो स्वागत योग्य है और बाकी राज्यों को भी सरा की नियम वाली का पालन करने की जरूरत है संजीच और असिया ने नितेश के दावो को घता बताते हुए कहा कि सिक्षा और जाकरुकता तो पहले से ही हो रही है लेकिन उसका कुछ परिणाम निकल कर नहीं आ रहा है जब लोगों पर बंदेश लगेगी तो उसका लाब भी मिलेगा और जनसंख्या पन नियंतरन भी पता दे बालिका को आज बाल कल्यान समीती के सामने पेश किया जाएगा चाइड लाइन के हल्प लाइन नंबर पर मंगरवार को सूचना मिली थी कि मादो गंश के एक गाउं में तेरा वर्षिय बालिका का विवा कराया जा रहा है आज अर्वल के गाउं में उसकी बारात भी आनी थी बुद्वार को चाइड लाइन टीम के सदस्य अनिल मिश्रा और अमित जोहर गाउं पहुंचे और बालिका के परिज्णों को समझाने की कोशिश की इस पर परिज्णों ने टीम के साथ अभधरता की टीम के सदस्य थाने से पुलिस लेकर दोबारा गाउं शादी की तयादियां रुकवा दी तीम के समझाने पर भी परिज्ण विवार नहीं करने पर सहमत हो गए चाइड लाइन प्रभारी अनूप कुमार तिवारी ने बताए कि शादी रुकवा कर बालिका की काउंसलिंग की गई फिलाल बालिका को परिज्णों के ही सुपुर् वार को बाल कल्यान समीती के सामने बालिका को पेश किया जाएगा कुर्के की कारवाई के बीच शमीम खत्यकान में बीसपी नेता अनूपम दूबे कोट में सबर पर कर जेल चला गया है इस वार 25 साल पहले खुई जी आरपी के इंस्पेक्टर की खत्या में उसके खर की कुर्की की कारवाई को रूप दिया गया बसपा नेता पर जी आरपी ने 25,000 का इनाम भी घोशित किया हुआ था बता दे जनपत मेरत खाना अमीर नगर सराय के लाहोर सराय गाउं निवास इंस्पेक्टर राम निवास यादव की कानपुर के रावतपुर स्टेशन पर ट्रेन की बोगी में 14 मई 1996 को खत्या कर दी गई थी इस प्रकरण में बस्पा नेता डॉक्टर अनुपम दूबे के खिलाव साथ जुलाई को कानपुर की अदालत ने कुर्की की कारवाई के आदेश दिये थे इस पर मंगलवार को आगरा मंजल के जी आरपी के सीओ खरीश चरंदर जिले की पुलिस के साथ उनके आवास पर कुर्की की कारवाई तामिल करने के लिए पहुँचे जी आरपी ने कुर्की नोटिस चस्पा कर मुनादी कराई थी बस्पा नेता सायुक्त परिवार में रहते हैं और रात तक पुलिस ने उसकी संपत्ति की सूची बनाई थी बता दें रात कौन के आवास पर पुलिस सेनात कर दी गई थी बुद्वार सुबा दस बजे जी आरपी सीयो एक ट्रक पी एसी और पतेगर कोतवाल जैप्रकाश पाल के साथ बस्पा नेता के घर पर कुर्की के लिए पहुँच गई थी पुलिस कारवाई ने शुरू कर दी और तभी लगभग 12 बजे बस्पा नेता ने सीजेम कोट में 1995 के शमीम खत्यकान मामले में समर्पन कर दिया अब सरकारी अराज के लिए भोगताओं को ना तो लंबी कतारे लगानी होंगी और ना ही राशन कम मिलने की शिकायत का कोई मौका रहेगा क्योंकि खर्याना सरकार अप्रदेश के भोगताओं के लिए ग्रेन एटियम स्थापित करने की योशना पर काम कर रही है दरसाल खर्याना के गुरुबराम जिले में पालेट प्रोजेक्ट के तौर पर देश का पहला ग्रेन एटियम स्थापित कर दिया गया है प्रदेश के उप मुख्यमत्रे दुष्चिंट चौटाला का कहना है कि ट्रेन एटियम लगने से लोगों के सरकारी दुकानों से राशन लेने वालों के समय और पूरा माप न मिलने को लेकर तमाम शिकायते दूर हो जाएंगी उन्होंने कहा कि इस मशीन को लगाने का मकसर right quantity to right beneficiary है बता दें दुष्चिंट के पास ही खाद्या और अपूर्ती विभाग भी है उन्होंने कहा कि इससे नकेवल उप्भोकताओं को पायदा मिलेगा बलकि सरकारी डीपो पर अनाज घटने का जंजट भी खतम होगा और सारवजनिक अनाज वितरन प्रनाली में पहले से ज्यादा पारदर्शिता भी आईगी डिप्ते सीम ने कहा कि इस मशीने नकेवल सरकारी डीपो संचालकों को अनाज वितरन में सहयता साबित होगी बलकि इस से डीपो संचालकों का समय भी बचेगा तो बता दें खरियाना सरकार ने बड़ा फैसला लिया है अब ना तो भूकताओं को लंबी लाइनों में अनाज के लिए लगना पड़ेगा और ना ही कम अनाज मिलने की शिकायत उन्हें करनी पड़ेगी बड़ा फैसला ये लिया गया है अब ग्रेन एटियम मशीन लगा दी जाएगी जिससे भूकताओं को सीधे तो अनाज मिलेगा बिना लाइन लगाए और बिना कम कुवांटिटी के देश के कई अन्ने राज्यों की तरह दिल्ली में भी कोरोना के मामलों में लगाता गिरावट देखी जा रही है दिल्ली में कोरोना संकमन्ट दर अब शुने दशवलव एक फीस्दी हो गई है साथी पिछले 24 गंटों में कोरोना के सततर नए मामले सामने आये हैं इस दोरान राज़ानी में एक मरीज की जान भी गई है बता दे दल्ली में कोरोना के दाइ मामलों और मौतों की संख्या में गिरावट लगतार देखी जा रही है पिछले 24 घंटे में एक मरीज की मौत हुई है इसे हमारी की वज़ह से यहां पर अब तक 25,021 मरीजों की मौत हो चुकी है कोरोना डेट रेट एक दशवलग चार साथ फीज़ी हो चुकी है पिछले 24 घंटे में कोरोना के 77 नए मामले सामने आने के बाद राज़धानी में अब सक्रिय मरीजों की संख्या 688 हो गई है दिल्ली में कोरोना से संक्रमित लोगों की कुल संख्या 14,35,281 हो गई है फिलाल यहां पर 215 मरीज हुम आइसलेशन में है बता दें दिल्ली में सुंभा को 45 नए मामले सामने आए थी तो लगातार दिल्ली में भी कोरोना के मामले घट रहे हैं जिस तरह से दूसी लहर में कोरोना की दूसी लहर ने दिल्ली में तवाही मचाई थी उसके बाद उसी तेजी से दिल्ली में लगातार मामले घटते हुए नसर आ रहे हैं और पिछले 24 घंटे में 77 कोरोना के मामले सामने आए हैं जबकि एक मरीज ने अपनी कोरोना के चलते ही जानकबा दी है विश्व स्वास्ते संगठन ने आगा किया है कि तीका करण का दाराज ज्यादा ना होने से कोवेड-19 के डेल्टा सोरूप तेजी से पहल रहा है जिससे स्वास्ते प्रनालियों पर अधिक दवाब पढ़ने की आश्रंका भी है मंगलवार को जारी महामारी अपजेच में कहा गया कि 13 जुलाई तक कम से कम 111 देशों, शेत्रों और इलाकों ने डेल्टा सोरूप के मिलने की पुछ्टी हुई है और इसके बढ़ने की आश्रंका भी है जो आने वाले बहिनों में वैशों के स्थर पर खावी सोरूप बन जाएगा डेल्टा सोरूप के साथ जुड़ी बड़ी खुई प्रसाश श्रंता के मामले काफी खत तक पढ़ने और स्वास्ते धाचों पर अत्यधिक दवाब डालने की आश्रंका है खास का ठीका कम लगाए जाने के संधर में डेल्टा सोरूप के फैलने की श्रंता अब तक पहचाने गए चिंता वाले अन्य सोरूपों की तुलना में कहीं ज्यादा है बड़ी हुई संकमाकता का मतलब है कि यहां आने वाले महीनों में दुनिया भर में प्रमुख सोरूप बनने वाला है इसके अलावा ठीका वित्रन में भी अस्मानिता के चलते भी डेल्टा तेजी से फैल रहा है कोवाक्स कारेक्रम के तहत इस ठीका अस्मानिता को कम करने पर काम भी किया जा रहा है देश में कोरोना की तीसी लहर कोले का हर कोई चौकनना है इसी बीच वेश्व स्वास्ते संगठन ने स्पस्ट कर दिया है कि टीका लगवा चुके लोग डेल्टा वेडियंट के वुवाहग बन सकते हैं और दूसरों के लिए मुश्किल खड़ी कर सकते हैं अमारिका और ब्रिटेन समय दुनिया के कई देशों में ऐसे मामले देखने को मिले हैं दरसल डब्लू एचो की विग्याने कौम हमारी रोग विशेश गया जॉक्टर मार्या वेन के खोवे का कहना है कि दुनिया में डेल्टा वेरियंट का प्रसार पहले की तुलना में और ज्यादा तेज हो गया है दरसल लॉक्टाउन में छूट के बाद लोगों का मिलना जूलना बड़ा है भीर बड़ी है जिसकी बदौलत वायरिस का खातक रूप डेल्टा तेजी से अपना जाल फैला रहा है उन्होंने बताया कि टीका लगवा चुके लोग भी इस वेरियंट की चपेट में आ रहे हैं कई लोगों में संक्रमन के लक्षन नहीं दिख रहे हैं लेकिन वो वायरिस का वाहग बन रही हैं अब तक जिने टीका नहीं लगा है वो लोग जब इनके संपर्क में आ रहे हैं तो उनमें संक्रमन के गंभीर मामले देखने के लिए मिल रहे हैं तो बता दें लगाता डेल्टा वेरियंट को लेकर चेतावनी जारी की जा रहा ही किया और अब डेल्टा वेरियंट क्या निकी अब वेक्सीन लगवाने के बाद भी डेल्टा वेरियंट जो है वो मरीजों में फैल सकता हो वेक्सीन लगवाए हुए लोग और ज्यादा संक्र प्रिमत हो सकते हैं बाकी लोगों की तुन्दा में भारत 119 खिलाडियों सहे टोक्यो ओलम्पिक के लिए 228 सदस्य अदल भीचेगा बता दे भारतिय ओलम्पिक संग के अध्याक्षिन नरेंदर बत्रा ने बताए कि 119 खिलाडियों में से सरसर पूरुष और 22 महिला प्रतिभागी हैं बत्रा ने कहा कि टोक्यो ओलम्पिक के लिए भारतिय दल की कुल संख्या 228 होगी इसमें सरसर पूरुष खिलाडी होंगे जबकि 52 महिला खिलाडी शामिल हैं हम 85 पदग इस परधाओं में चुनाती पेश करेंगे यह ओलम्पिक में भारत का अब तक का सबसे बड़ा खिलाडियों का दल होगा रियो ओलम्पिक में भी 128 खिलाडियों ने खिस्सा लिया था उन्होंने कहा था कि भारत से टोक्यो जाने वाला पहला दल 17 जुलाई को रवाना होगा इनमें कुल 90 खिलाडी और अधिकारी भी शामिल होंगे टोक्यो ओलम्पिक का आयोजन 23 जुलाई से आठ अगस तक किया जाएगा पतादे महामारी की वज़ा से खेलों के दोरान स्टेडियों में दर्शकों के प्रवेश के अनुमती नहीं होगी ओलम्पिक खेल पूरी तरह से अपातकाल उपाय के अंतगत आयोजित किये जाएगे ये अपातकाल 22 अगस तक चलेगा भारतिया नौक्यन दल के 4 खिलाडी और कोच मंगलवार को टोक्यो पहुँच गए है योरप के अलग-अलग देशों में अभ्यास कर रहे नौक्यन खिलाडी अपने अभ्यास स्तल से जापान की रहसानी पहुँचे ये खिलाडी योरप से यहां पहुँचे है इसलिए उन्हें COVID-19 कोले का भारत से आने वाले अन्य खिलाडियों पर लगाए गए कड़े प्रतिबंदों का सामना नहीं करना पड़ेगा बता दें मुक्य बाजी और निशाने बाजी की टीमें भी क्रमर्ज इटली और क्रोईशिया से टोक्यो पहुँची है और साथी साथ वहाँ पर अब अमेरिका से 15 या 16 जुलाई को टोक्यो पहुँचेगी इंगलाईन के खिलाब शुरू होने वाले टेस्ट स्यूरी से पहले भार्टे क्रोकेट टीम से चिंता बढ़ाने वाली ख़बर सामने आई है दरसल इंडिया टीम के दो प्लेयर्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं ये तब हुआ जब वर्ल्ड टेस्ट टेंपिनशिप के बाद से ही टीम इंडिया प्रेक पर चल रही है जो दो प्लेयर्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं उनमें से एक रिपकाबर भी हो गया है जबकि दूसरे प्लेयर का जल्द ही टेस्ट किया जाएगा जानकारी के मताबक दोनों ही खिलारीों को ठंड लगने खासी और हलके बुखार जैसे खलके लक्षन ही थे लेकिन दोनों ही हाला दोनों की काबू में है पॉसिटिव आने के बाद एक खिलारी टेस्ट में नेगेटिव पाया गया जबकि दूसरे प्लेयर का टेस्ट 18 जुलाई को किया जाएगा पता दें 18 जुलाई को आइसोलेशन में प्लेयर का दसवा दिन होगा सूत्रों के मताबिक रविवार को दूसरे खिलाडी का टेस्ट होगा नेगेटिव वाने पर जल्द ही वो खिलाडी भी बाकी टीम के कैम्प के साथ शामिल हो जाएगा पूरे देश में मौनसून आ चुका है और बीते देन दिली अंस्यार में बारिश होने के बाद लोगों को घर्मी से राहत मिली मौसल विभाग ने जानकारी दी है कि अगले 4-5 दिन दिल्ली में बारिश के साथ हिमाचल प्रदेश उत्तरप्रदेश उत्रक्षंड में भी कोचिस्तानों पर भारी से बहुत ज्यादा बारिश हो सकती है वहीं हमाचल प्रदेश उत्रक्षंड के लिए भी यलो अलर्ट जारी किया गया है आईमजी की तरफ से राजुस्तान और जमू कश्मीर के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया गया है विभाग के अनुसा मद्यप्रदेश, 36 गर, पंजाब, खर्याना में आज खलकी से मध्यम बारिश की संभाबना है यूपे के राज़ानी लखनों के कई इलाकों में आज बारिश हो सकती है वहीं अन्य कुछ जगाओ पर यानिकी सारनपूर, मेरण, पिजनौ, मुसफणनगर, अम्रोहा, मुरादबाद, रामपूर, पीली भीट, पलिया, लखीमपूर, खिरी समित कर इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जाजी की गई है विभाग के मुताबिक 36 गर, तरंगाना, महराश्ट्र, मद्रप्रदेश में अगले दो दिनों तक अच्छी बारिश हो सकती है जहां कंड के कुछ हिस्सों में भी आज बारिश होने की पूरी समभावना जटाई गई है इस बॉलेटिन में फिलार के लिए अतना ही है, आप देखते रहे हैं जी स्वाल इंडिया की चनता समझे और इसी कड़ी में पीम